Hello everybody, कैसे हैं आप सब? I am Varsha and you are watching Carbike 360. आज शुकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड है आटोमाटिक गाड़ी का लोग मैनुल से शिफ्ट हो रहे हैं because of their comfort and ease. लेकिन आटोमाटिक ट्रांस्मिशन की गाड़ी जब आप ड्राइब करते हैं तो एसी बहुत सारी चीजे होती है जो आपको घ्यान रखनी चाहिए, जो आपके दमाग में हमेशा होनी चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपको एक बड़ा फटका ना लगे, आपका गेर बॉक्स खराब ना हो और आपके लिए जादा टेंशन का माल ना बने तो इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि वो एसी कौन सी चीजे हैं, कौन सी major blunders हैं जो आपको एक automatic transmission वाली गाड़ी में बिलकुल भी नहीं करने चाहिए So we are driving the all new Skoda Slavia 1.5 Turbo in this video जिसमें हम आपको बताएंगे कि आपको क्या चीजे नहीं करनी चाहिए तो सबसे पहले हम जब गाड़ी को start कर रहे हैं तो हम normally brake press करेंगे और हम अपना left foot जो है वो use बिलकुल भी नहीं करने वाले हैं तो हम इसको बिलकुल release कर देंगे सिर्फ right foot driving हम यहाँ पर करने वाले हैं जो automatic गाड़ी में करना बहुत mandatory होता है तो यहाँ पर हम simply brake press करने वाले हैं अपना और यहाँ पर यहाँ आप देख सकते हैं जो हमारा gearbox है यहाँ पर हम इसे प्रेस करेंगे और इसे simply drive mode में डाल देंगे और अब यहाँ पर हम brake को release करेंगे और यहाँ से हम अपना acceleration स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले चीज जो आपको नहीं करनी है वो यह है कि आपको गेर्स को शेक नहीं करना है यहाँ पर यहाँ पर आपको पार्किंग मिलेगा reverse मिलेगा drive mode मिलेंगे जिसमें sport भी आपको मिल जाता है यह अगर आपको यहाँ पर shift करना है तो आपको brake को अच्छे से press करना है half brake करके या फिर आपको बीच में इसको shift नहीं करना है इससे आपको automatic transmission बिलकुल खाराब हो सकता है चले तीसरी चीज़ जो हम आपको बताने वाले है वो यह है कि आपको जब आप automatic transmission वाली गाड़ी को drive कर रहे हैं तो उसके आपको पहली बाद तो water logging का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है उसके बाद जो भी आप fluids है लोग ऐसा कहते कि company से अगर हम service कराएंगे तो बहुत ज़्यादा कोस्टी हमें फढ़ जाती है लेकिन ऐसा आपको नहीं करना है आपको कोई भी यहाँ पर quality में लाक न नहीं होना है उससे आपका fuel ज्यादा कंजब्ट हो सकता है आपको क्या करना है आपको simply अपना जो drive mode है उसको पाक कर देना है या फिर उसको neutral कर देना है अगर आप एक red light पर एक लंबी जगे पर अगर खड़े हुए